नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin kumar. दिल्ली हाई कोर्ट में अरविंद केजरीवाल की जमानत पर फैसला सुरक्षित रख लिया गया है, लेकिन इसके बाद भी दिल्ली शराब घोटाला से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आम आदमी पार्टी के मुखिया और मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही। और ताजा तरीन मुश्किल यह है कि ED आम आदमी पार्टी की संपत्ति को जब्त करना चाहती है, वो भी थोड़ी बहुत नहीं, बहुत ज्यादा। इससे आम आदमी पार्टी में हड़कंप मच गया है, क्योंकि संजय सिंह को छोड़े जाने के बाद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया की जमानत की जो उम्मीद बंधी थी, उस पर ED ने यह कहकर पानी फेर दिया है कि हम वसूली करना चाहते हैं और इसके लिए आम आदमी पार्टी की संपत्ति जब्त करनी होगी। कोर्ट में केजरीवाल की तरफ से पेश हुए अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि मेरे मुवक्किल को सिर्फ परेशान करने और बदनाम करने के इरादे से जेल में डाला गया है मिलॉर्ड। उन्होंने कहा कि लेवल प्लेइंग को ध्यान में रखते हुए यह बहुत इंपॉर्टेंट केस है। इसमें स्वतंत्र और निष्पक्ष लोकसभा चुनाव शामिल है, जो लोकतंत्र का हिस्सा है। इससे हमारा मूलभूत ढांचा बनता है। केजरीवाल की गिरफ्तारी से यह निश्चित हो गया है कि वो लोकतांत्रिक गतिविधियों में नहीं शामिल हो पाएंगे। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि पहला समन अक्टूबर 2023 को भेजा गया और गिरफ्तारी 21 मार्च को ही। इससे दुर्भावना की बू आती है और इससे हमारा मूलभूत ढांचा जो है उसको नुकसान पहुंच रहा है। मैं यहां राजनीति की नहीं बल्कि कानून की बात कर रहा हूं। गिरफ्तारी की टाइमिंग इशारा करती है कि यह असंवैधानिक है। इस पर ED के वकील AST Raju ने कहा कि मान लीजिए कोई इलेक्शन से 2 दिन पहले किसी की हत्या कर देता है तो क्या उसे गिरफ्तार नहीं किया जाएगा? क्या उसकी गिरफ्तारी मूलभूत ढांचे को नुकसान पहुंचाएगी? आप हत्या करेंगे और कहेंगे कि मुझे गिरफ्तार नहीं किया जा सकता क्योंकि इससे मूलभूत ढांचे को नुकसान होगा। आपको बता दें कि AST Raju ने केजरीवाल को हत्यारों से भी जघन्य अपराधी बताया है दिल्ली हाई कोर्ट में। कोर्ट में सुनवाई के दौरान additional solicitor general SV Raju ने कहा कि अपराधियों को गिरफ्तार किया जाना चाहिए और जेल में डाला जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि मनी लॉन्ड्रिंग अपराध हत्या से भी बदतर है, क्योंकि हत्या तो आवेश में की जाती है, लेकिन मनी लॉन्ड्रिंग ठंडे दिमाग से की जाती है। उन्होंने आगे कहा, मैं हत्या कर सकता हूं, बलात्कार कर सकता हूं, लेकिन पुलिस से कह दूं कि नहीं नहीं, मुझे गिरफ्तार मत करो क्योंकि चुनाव नजदीक है, हमें प्रचार करना है। ऐसे तो कोई भी राजनेता आएगा और कहेगा कि हमें छूट मिलनी चाहिए क्योंकि चुनाव नजदीक है। यह बिल्कुल फर्जी बात है। अगर हम किसी को इस वजह से गिरफ्तार नहीं कर सकते क्योंकि चुनाव नजदीक है तो हम कैसा कानून बना रहे हैं? इसके बाद एसवी राजू ने जो कहा उससे आम आदमी पार्टी के कान खड़े हो गए। उन्होंने दिल्ली हाईकोर्ट में कहा कि ED आम आदमी पार्टी की कुछ संपत्तियों को जब्त करने जा रही है।
अब हम अगर ऐसा अभी करेंगे तो वो कहेंगे कि चुनाव के समय ऐसा किया जा रहा है, अगर नहीं करेंगे तो पूछा जाएगा कि सबूत कहाँ है। उन्होंने कोर्ट से कहा कि अरविंद केजरीवाल को लेकर जांच खत्म नहीं हुई है और हम अंधेरे में तीर नहीं मार रहे मिलॉर्ड। ईडी के पास व्हाट्सएप चैट है, हवाला ऑपरेटरों के बयान है, हमारे पास बड़ी मात्रा में इनकम टैक्स का डेटा भी है। आम आदमी पार्टी ने सभी बड़े भुगतान नकद में किए थे। बड़े पैमाने पर वेंडर्स, वर्कर्स, एडवर्टाइजर्स और लोगों को कैश पेमेंट किया गया। इस कैश पेमेंट का कोई हिसाब किताब नहीं है। कैश का सोर्स घूस है। यह रकम 100 करोड़ या उससे थोड़ी कम होगी। आप कैंडिडेट ने भी यह माना है, इसीलिए हमें केजरीवाल को अंदर रखना होगा। उन्होंने एक बार फिर से कहा कि जमानत याचिका को खारिज किया जाए। हम पहले से बताना चाहते हैं कि ईडी आम आदमी पार्टी की कुछ संपत्तियों को जब्त करने वाली है, एएसजी राजू ने कहा। ईडी ने हाईकोर्ट में एक बार फिर से कहा कि सीएम अरविंद केजरीवाल शराब नीति घोटाले के सरगना और षड्यंत्रकारी हैं। इतना ही नहीं, हमारे पास उपलब्ध सामग्री के आधार पर यह मानने के पर्याप्त कारण है कि वो मनी लॉन्ड्रिंग के कसूरवार हैं, दोषी हैं। ईडी ने कहा कि आम आदमी पार्टी ने मनी लॉन्ड्रिंग से जो फायदा कमाया वो अपराध था और अपराध के मास्टरमाइंड थे अरविंद केजरीवाल। आम आदमी पार्टी जो अपराध की आय की प्रमुख लाभार्थी थी, उसकी सारी रूपरेखा अरविंद केजरीवाल ने बनाई। ईडी ने कहा कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल दिल्ली सरकार के मंत्रियों, आप नेताओं और दूसरे लोगों की मिलीभगत से दिल्ली आबकारी घोटाले के सरगना और मुख्य षड्यंत्रकारी हैं। अरविंद केजरीवाल सीधे तौर पर आबकारी नीति 2021-22 बनाने में शामिल थे। इस नीति का मसौदा साउथ ग्रुप को दिए जाने वाले लाभों को ध्यान में रखते हुए तैयार किया गया था और इसे विजय नायर, मनीष सिसोदिया और साउथ ग्रुप के प्रतिनिधि सदस्यों की मिलीभगत से तैयार किया गया था। ईडी ने कहा यह सीधे सीधे मनी लॉन्ड्रिंग का मामला बनता है और आम आदमी पार्टी ने केजरीवाल के माध्यम से यह अपराध किया है और यह अपराध पीएमएलए यानी prevention of money laundering act 2002 की धारा 70 के दायरे में आता है। इसलिए अरविंद केजरीवाल की जमानत याचिका खारिज कर दी जाए, उन्हें जेल में रखा जाए। इस पर अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि जो आरोप केजरीवाल पर लगाए जा रहे हैं वो अपराध क्या चुनावों के ऐलान के बाद हुए हैं? घोटाला बहुत पहले सामने आया। यही मेरा पॉइंट है कि इलेक्शन के बीच में गिरफ्तारी क्यों हो रही है। साफ है कि बहुत पहले हुए घोटाले का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि फायदा उठाया जा सके, राजनीतिक फायदा। इस बात के कोई सबूत नहीं है कि अरविंद केजरीवाल मनी लॉन्ड्रिंग में शामिल थे। ऐसे में यह कहना कि दिल्ली के मुख्यमंत्री हवाला ट्रांजैक्शंस कर रहे होंगे, यह हास्यास्पद और निरर्थक है। इस पर ईडी ने कहा कि सबूत कह रहे हैं कि फंड का इस्तेमाल गोवा में आम आदमी पार्टी के चुनाव प्रचार में किया गया।
इसका मतलब आम आदमी पार्टी को फायदा हुआ क्योंकि उसने पैसे का इस्तेमाल किया। हम कह रहे हैं कि आम आदमी पार्टी लोगों की एसोसिएशन है, एक राजनीतिक दल लोगों की संस्था होती है। केजरीवाल इसके मुखिया थे, इसलिए वो आम आदमी पार्टी के मामलों के लिए जिम्मेदार हैं। वो पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक हैं, इसलिए हम उन्हें सरगना कह रहे हैं। इसके बाद अभिषेक मनु सिंघवी ने ED के वकील पर सवालों की बौछार कर दी। उन्होंने कहा कि ED का काम सच का पता करना है, उसको छुपाना नहीं। आप ये कैसे कह सकते हैं कि आपके पास उनके बचाव की कुछ चीजें हैं लेकिन आप उन्हें देंगे नहीं। शरद चंद्र रेड्डी ने केजरीवाल के खिलाफ बयान दिए और तुरंत उन्हें जमानत मिल गई। यह शर्मनाक है। रेड्डी ने 13 बयान दिए और 11 में केजरीवाल के खिलाफ कुछ नहीं था। रेड्डी को 10 नवंबर को गिरफ्तार कर लिया गया था। उन्होंने 9 बयान दिए, 7 गिरफ्तारी से पहले और 2 गिरफ्तारी के बाद। जांच करने वाले कह रहे हैं कि जब तक आप केजरीवाल के खिलाफ बयान नहीं देंगे हम बयान दर्ज करते रहेंगे। जिसमें केजरीवाल के खिलाफ कुछ नहीं था उन्हें छिपा लिया गया अदालत से। क्या यह न्यायोचित है? मिस्टर मुंगटा ने इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए भाजपा को चंदा दिया, यह पूरी तरह पक्षपात है। मुंगटा ने 4 बयान दिए और इनमें से 3 में केजरीवाल के खिलाफ कुछ नहीं था, उन्हें सामने नहीं लाया गया। यह पूरी तरह गलत है और क्रिमिनल लॉ प्रोसीजर का उल्लंघन है। मुंगटा ने केजरीवाल के खिलाफ बयान दिया और फिर 10 दिन बाद उन्हें जमानत मिल गई। अब उनके पिता सत्ताधारी दल के गठबंधन का हिस्सा है। ये कानून का दरअसल मजाक बना रहे हैं। इस पर जज ने कहा कि हम फैसला सुरक्षित रखते हैं। अब देखिए क्या होता है केजरीवाल का और क्या होता है आम आदमी पार्टी की संपत्ति का, जिसे जब्त करने के लिए ED ने इतनी सारी दलीलें तैयार की हैं। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19India को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन कर लीजिए फटाफट। हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल नवीन जर्नलिस्ट। नमस्कार।